रोटरी क्लब पानीपत और रोटरी क्लब रेनबो ने गीता विश्वविद्यालय के साथ मिलकर विद्यार्थियों के लिए करियर काउंसलिंग प्रोग्राम आयोजित किया। प्रोग्राम सुबह 10 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक चला, जहां विद्यार्थियों को फ्री करियर काउंसलिंग की सुविधा उपलब्ध करवाई गई। 1900 से अधिक विद्यार्थियों ने इस करियर काउंसलिंग में हिस्सा लिया। इस मौके पर गीता यूनिवर्सिटी के चांसलर एसपी बंसल ने कहा कि शहर में करियर फेयर और काउंसलिंग सेमिनार जैसे कार्यक्रम का आयोजन निश्चित रूप से एक सराहनीय प्रयास है। इस प्रकार के कार्यक्रम भविष्य में भी आयोजित होते रहने चाहिए ताकि अधिक से अधिक बच्चे इसका लाभ उठा सकें। मौजूदा समय में बच्चे और अभिभावक दोनों ही करियर को लेकर असमंजस की स्थिति में रहते हैं, इसलिए एक ही छत के नीचे उनकी तमाम जिज्ञासाओं को शांत करने का ये अच्छा मंच साबित हो सकता है।
आज मेगा कैरियर काउंसलिंग में आने का मौका मिला मुझे, बहुत ही अच्छा लग रहा है। मैं तो कई वर्षों से कह रहा हूँ कि यदि हमारे देश में कोई कमी है तो वो कैरियर काउंसलिंग की है। बच्चों को पता ही नहीं है मैं किस फील्ड में जाऊँ। तो आज कैरियर काउंसलिंग में कई इंस्टीट्यूट्स आए हुए हैं, पीसीसी एकेडमी, ओमनीसेंट एंड आकाश वाले आए हुए हैं, गीता यूनिवर्सिटी वाले आए हुए हैं। तो एक बच्चा जब एक छत के नीचे आएगा, जो बच्चे में प्रतिभा छिपी हुई है और अच्छे अच्छे काउंसलर बैठे हैं, मैं उनको रोटरी क्लब को जिन्होंने ये आयोजन किया है उनको बधाई देता हूँ कि इस प्रकार का बच्चों के जीवन के भविष्य में आगे बढ़ने के लिए प्रयास किया उन्होंने, वो बधाई के पात्र हैं। और मैं तो चाहूँगा कि रोटरी क्लब इसी प्रकार से आगे भी कैरियर काउंसलिंग के मेले लगाते रहें ताकि बच्चों को सही राह मिले, सही रास्ता मिले। और ये मैं देखता हूँ कि यहाँ पर इतने अच्छे से काउंसलर बैठे हैं। मैं एक दो काउंसलर से मिला, पता लगा कि एक बच्चा जो कोई अलग कोर्स लेना चाहता था, जब उसने काउंसलिंग की, मैंने पूछा उनसे, तो उसका माइंडसेट ही बदल गया। जो उसके अंदर छिपी हुई प्रतिभा थी, उस प्रतिभा के अनुसार ही उसको कोर्स मन भा गया और उस कोर्स में एडमिशन के लिए वो तैयार होगा, हो गया।
कार्यक्रम की जानकारी देते हुए रोटेरियन अंकुश बंसल ने बताया कि बारहवीं के बाद विद्यार्थी और उनके अभिभावक अक्सर परेशान रहते हैं कि क्या कोर्स करें, किस कॉलेज या यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले या कैसे वो अपने भविष्य को उज्जवल बना सकते हैं। स्टूडेंट्स और पेरेंट्स की इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए इस प्रोग्राम का आयोजन किया गया। इसके लिए दिल्ली से एक्सपर्ट्स को बुलाया गया, जिन्होंने विद्यार्थियों को वो जानकारी दी जो आमतौर पर उन्हें उपलब्ध नहीं हो पाती है। गीता विश्वविद्यालय ने इस प्रोग्राम को आयोजित करवाने में बड़ा योगदान दिया है। उन्होंने बताया कि गीता यूनिवर्सिटी क्षेत्र की पहली यूनिवर्सिटी है और देश की उन अग्रणी विश्वविद्यालयों में से एक है जिसने नई एजुकेशन पॉलिसी को लागू किया है। इस वजह से निश्चित ही गीता यूनिवर्सिटी शैक्षणिक संस्थानों के अनुसरण के लिए एक अग्रणी विश्वविद्यालय के रूप में उभरेगा। गीता यूनिवर्सिटी में ऐसे बहुत से फीचर्स हैं जो इसे विदेशी यूनिवर्सिटी के समक्ष बनाते हैं। VOICE OF PANIPAT के लिए Kulwant Singh.